नमस्ते, आज हम oscilloscope के बारे में बात करेंगे कि इसका उपयोग कैसे करते हैं, इसमें क्या-क्या फंक्शन है। ये tutorial हमारा दो पार्ट में है, पार्ट वन और Part 2। पार्ट वन में हमने इतने पॉइंट बताए हैं। DSO CRO क्या होता है, इसके connections, power supply, probe, earth connection कैसे करते हैं, time प्लाट और X Y plot में क्या अंतर होता है, coupling क्या होती है, AC DC ground, vertical position control क्या होता है और वर्टिकल स्केल कंट्रोल क्या होता है। Part 2 में है horizontal time scale control, triggering control और wave shape comparison and X Y plot. ये oscilloscope tutorial का Part 2 है। Part 2 समझने के लिए पहले आप पार्ट 1 देखें, फिर ये समझें तो ज़्यादा समझ में आएगा। अब हम हॉरिजॉन्टल time कंट्रोल के बारे में जानेंगे। ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है। Time एक्स एक्सिस में आता है। जब हम कहते हैं 1 millisecond पर डिवीजन एक्स एक्सिस सेटिंग, मतलब 1 डिवीजन मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये जो बड़ी लाइन देख रहे हैं ना आप, तो इसके और इसके बीच की जो दूरी है वो 1 मिली सेकेंड के बराबर होगी अगर हमने 1 मिली सेकेंड डिवीजन सेट किया। अगर 0.5 मिली सेकेंड पर डिवीजन सेट किया तो ये एक कॉलम यहाँ से लेकर यहाँ तक 0.5 मिली सेकेंड होगा। हम मान लीजिए एक पल्स है 1 मिली सेकेंड की, ये 1 मिली सेकेंड है, तो हमें ऐसा नज़र आ रहा है। अब अगर इसकी सेटिंग हम 0.5 मिली कर दें तो पहले हमारी सेटिंग थी 1 मिली, तो एक कॉलम काफ़ी था, लेकिन अब 0.5 कर दी तो 1 मिली के लिए दो कॉलम की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ से लेकर यहाँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक 0.5 मिली है और यहाँ से लेकर यहाँ तक 1 मिली है। तो ये जो विथ है ऐसी दिखाई लगने लगेगी। पल्स वही है लेकिन दिख हमको बढ़ा रहा है। अब इसको हम यहाँ दिखाते हैं।
इस स्कोप में यह है time कंट्रोल, ये दोनों इनपुट चैनल का कॉमन है इस स्कोप में। अगर आप चेंज करेंगे तो दोनों चेंज हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो सेटिंग हम करते हैं हमारे स्कोप में यहाँ दिखाई देता है। जैसे अभी सेटिंग है 500 माइक्रोसेकेंड, मतलब 0.5 मिली सेकेंड पर डिवीजन। 0.5 मिली मीन्स यहाँ से लेकर यहाँ तक 0.5 मिली है। देखिए ये जो पल्स है यहाँ से लेकर यहाँ तक 0.5 मिली है, थोड़ा ज़्यादा है। अब हमारे में यहाँ लिखा हुआ आ रहा है, कुछ स्कोप में यहाँ पे लिखा रह सकता है। स्कोप स्कोप में अंतर होता है, कहीं यहाँ पे लिखते हैं, कहीं यहाँ पे लिखते हैं। अब अगर इसको हम चेंज करते हैं, देखिए हमने 200 मिली 200 माइक्रो कर दिया, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक 200 माइक्रो है, 0.2 मिली सेकेंड, तो ये बड़ा दिखने लगा। इसको हम 1 मिली कर दें तो देखिए ये पल्स 1 मिली से थोड़ा कम है। अभी दोनों चेंज हो रहे हैं, एक करते हैं तो दोनों चेंज होता है। अब मान लीजिए आपको इस पॉइंट पर बहुत क्लोज देखना है टाइम, ये येलो जैसे ही रेड हाई जाता है येलो इमीडिएट स्टार्ट होता है या थोड़ी देर के बाद, तो इसको एक्सपेंड करते जाइए। ये देखिए, ये देखिए अभी हमने सेटिंग कर दी 50 माइक्रो सेकेंड पर डिवीजन। तो जब 50 माइक्रो सेकेंड पर डिवीजन की तो ये बहुत बड़ा बड़ा दिखने लगा। जैसे ये हाई जाता है वैसे ये चार्ज होना शुरू हो जाता है। अब इसको हम और बढ़ाते हैं, ये देखिए अभी हमने कर दिया 200 नैनो सेकेंड पर डिवीजन, अब हमने कर दिया 20 नैनो पर सेकेंड। तो ये जो रेड वेव शेप था इसका आप राइज टाइम देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये, ये राइज टाइम है, ये तुरंत नहीं जा रहा, 20 नैनो सेकेंड। तो इसका राइज टाइम आ रहा है करीब करीब 20 नैनो सेकेंड से थोड़ा सा ज़्यादा, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक स्केल है 20 नैनो सेकेंड। अगर ये जीरो पे नहीं है, इधर उधर है, तो इसमें एक हॉरिजॉन्टल पोजीशन कंट्रोल होता है, इससे आप शिफ्ट कर सकते हैं। देखिए तो इसका यूज तब होता है जब कोई पॉइंट हमें इस लाइन पे लाना हो, जैसे अभी हमें लाना था और राइज टाइम मेजर करना था। इसी तरह फॉल टाइम भी मेजर कर सकते हैं। देखिए हम इसको यहाँ ले आते हैं, ये, ये वाली लाइन, ये वाली, पहले ये वाली लाइन यहाँ थी बीच में, अब हमने यहाँ ले आए। अब हम ट्रिगरिंग पर आते हैं। मान लीजिए ये वेव शेप है, जो वेव शेप यहाँ नज़र आ रहा है। अब ट्रिगरिंग का मतलब होता है कि हम किस पॉइंट पे वेव शेप स्टार्ट करना चाहते हैं। हम पॉइंट वन पे स्टार्ट कर सकते हैं, टू पर कर सकते हैं, या थ्री से कर सकते हैं। या वन पे करेंगे तो यहाँ से स्टार्ट होगा, टू पे करना होगा तो ऐसा आएगा, तो स्टार्टिंग पॉइंट चेंज होगा, वेव शेप वही रहेगा। यहाँ से भी कर सकते हैं हम। तो स्टार्टिंग पॉइंट शिफ्ट करने को ट्रिगरिंग कहते हैं। क्या होता है कि अगर हम ट्रिगरिंग नहीं करें तो क्या होगा, कभी ये यहाँ से शुरू होगा, कभी यहाँ से शुरू होगा, कभी यहाँ से शुरू होगा, तो आपको कभी वेव शेप ऐसा मिलेगा, अगले में यहाँ से आएगा, तीसरी बार ऐसा आएगा, तो ये स्टेबल नहीं होगा। जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, मैं ट्रिगरिंग हटा देता हूँ इसकी। ये देखिए ट्रिगरिंग हमने हटा दी, ट्रिगरिंग हमने इस लाइन से बाहर कर दी, तो ये वेव शेप आ रहा है, ये स्टेबल नहीं है। तो इसको रोकने के लिए हमें करना पड़ता है। तो ये जो लाइन आप देख रहे हैं, ये जो ये लाइन है ना, ये देखिए, ये ट्रिगरिंग लेवल बोलते हैं इसको। ये पॉइंट हमेशा स्टार्टिंग पॉइंट, ये लाइन अगर आपको वन पे करना है तो लाइन यहाँ रखनी होगी, दो पे ये, तीन पे ये। तो ये जो है यहाँ से यहाँ तक ट्रिगरिंग वोल्टेज है, इसको हम चेंज करते हैं। ये देखिए, तो आपको ये ट्रिगरिंग लेवल है ना, ये डॉटेड लाइन, ये शिफ्ट, लेकिन ये लाइन हमेशा यहाँ से आ रही है। ये देखिए, अभी यहाँ पे हमने यहाँ पे पॉइंट वन था करीब करीब, अब ऊपर कर दिया तो पॉइंट टू हो गया। देखिए ये यहाँ से शुरू हो गया, पहले ऐसा आ रहा था, पहले ऐसा आ रहा था, यहाँ करने के लिए हमने इसको ऊपर शिफ्ट कर दिया, देखिए ऐसा आने लगा है। अब हम यहाँ चले जाएंगे ऐसा पाने के लिए। तो इसको, ये है ट्रिगरिंग कंट्रोल, ये नाम मैं घुमा रहा हूँ तो देखिए ऊपर जा रहे हैं, ये देखिए ये लाइन ऊपर गई, ये देखिए अब ये वैसा आ रहा है जैसा पॉइंट थ्री पे कर रहा थे।
तो स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो रहा है ना, देखो यहाँ पे आ रहा है, दो के लिए हमें यहाँ लाना है और तीन के लिए यहाँ लाना है। तो ये लेवल हम चेंज कर, हम यहाँ से हमें शुरू करना है, यहाँ से शुरू करना है, यहाँ से शुरू करना है। अब ट्रिगरिंग लेवल में बहुत सी सेटिंग होती है, हर स्कोप में अलग अलग होती है। एक सेटिंग ये होती है कि आप चैनल दो को ट्रिगर कर सकते हैं या चैनल वन को ट्रिगर कर सकते हैं, स्टेबल दोनों में आएगा। यहाँ हमने इसको बोलते हैं सोर्स। ट्रिगरिंग सोर्स क्या है, चैनल दो है या चैनल एक है। तो हमने यहाँ पर चैनल दो सेलेक्ट कर रखा है। इसको हम चैनल वन करके देखते हैं। देखिए ये चैनल वन कर दिया हमने सिलेक्शन। अभी हमारा लेवल यहाँ था, अब हमें इसको शिफ्ट करना पड़ेगा। ये देखिए रेड लाइन आ रही है ना, अब ये चैनल वन पे जब ये यहाँ आ जाएगा तो ट्रिगर होगा। ये देखिए स्टेबल हो गया। पहले येलो लाइन आ रही थी, हम चैनल दो को ट्रिगर कर रहे थे, अब हम चैनल एक को कर रहे हैं। अगर ये ट्रिगर लेवल इस वेव शेप से बाहर हो गया तो ये अनस्टेबल हो जाता है। तो जो ट्रिगरिंग लेवल है इसकी रेंज में होना है, ना ऊपर होना है ना यहाँ होना है। अब एक सेटिंग होती है डीसी और एसी ट्रिगरिंग। एसी करेंगे हम तो खाली इसके अंदर चेंज होगा, डीसी करेंगे तो पूरा चेंज होगा। फिर एक तीसरी ट्रिगरिंग होती है लाइन ट्रिगरिंग, उसमें जो लाइन फ्रिक्वेंसी होती है उससे ट्रिगर होता है। वो तब काम देता है जब आपका जो सर्किट है वो लाइन से कनेक्टेड हो और ये वेव शेप की फ्रिक्वेंसी लाइन फ्रिक्वेंसी के बराबर हो या, या उससे सिंक्रोनाइज हो, नहीं तो स्टेबल नहीं होगा। अब ट्रिगर हम एक वेव शेप को करते हैं, स्टेबिलिटी दोनों में आती है क्योंकि दोनों सिंक्रोनाइज हैं। सिंक्रोनाइज का मतलब होता है कि उनका बेसिक फ्रिक्वेंसी सेम है, एक ही सोर्स है। जैसे यहाँ पर हमने सर्किट जो बना रखा है ट्रिपल फाइव से, उसका फ्रिक्वेंसी वही आर और सी डिसाइड कर रहे हैं, वहीं से शुरू होता है वो। अब उसके अलावा ये जो हमने बताया ये इंटरनल ट्रिगरिंग है, मतलब इसके अंदर जो टाइम है या वेव शेप है ये या ये, इसका रेफरेंस लेके ट्रिगर करते हैं। एक होता है एक्सटर्नल ट्रिगरिंग जो कि ये है, ये भी इनपुट है।
ये एक्सटर्नल ट्रिगरिंग है। तो जब हम यहाँ पे लगा देंगे कोई इनपुट तो वो इसको ट्रिगर करेगा। अगर ये दोनों इस सिग्नल से सिंक्रोनाइज हैं तो आपको स्टेबल मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिलेंगे। कभी कभी क्या होता है कि ये वेव शेप कॉम्प्लेक्स होते हैं, यहाँ पे बहुत ऐसे सिग्नल आते हैं हमारे सर्किट की वजह से, तो एक हम बेसिक रेफरेंस ले लेते हैं, वो यहाँ लगा देते हैं तो वेव शेप हमें स्टेबल मिलता है। उसके बाद इसको हम राइज टाइम में कर रहे थे, फॉल टाइम में भी कर सकते हैं, पल्स से ट्रिगर कर सकते हैं। स्कोप स्कोप पर डिपेंड करता है कि ट्रिगरिंग कितने पॉइंट पे हो सकती है और किस तरह से हो सकती है। अब हम वोल्टेज कंपैरिजन के बारे में जानेंगे। दो वेव शेप हैं, इनका कंपैरिजन करना है तो कंपैरिजन या तो टाइम से होगा या वाई एक्सिस से होगा। तो जब टाइम से करते हैं तो इन वेव शेप को हम ओवरलैप कराते हैं। मान लीजिए बाहर है और ये अलग है, तो दोनों को पास में ले आते हैं। ये दो कंट्रोल है ना, vertical position control दोनों चैनल का, इनकी मदद से जब ये वेव शेप ओवरलैप हो गए तब हम कंपेयर करते हैं। हम मान लीजिए टाइम कंपेयर करना है तो हम इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए, जब एक चैनल का सिग्नल जीरो से हाई जा रहा है तो दूसरा पॉइंट में चार्जिंग शुरू होती है। हमारे में ये चार्जिंग शो कर रहा है और ये डिस्चार्जिंग। तो जैसे ये हाई गया चार्जिंग शुरू हो गई, जैसे ये लो गया डिस्चार्जिंग शुरू हो गई। तो चार्जिंग डिस्चार्जिंग हो रही है। अगर आप इसको एक्सपेंड करते हैं तो और क्लोज दे सकते हैं कि चार्जिंग तुरंत शुरू होती है थोड़ी देर के बाद। जब इसको चेंज करेंगे तो दोनों एक्सपेंड होंगे। अब वर्टिकल में कंपैरिजन करने के लिए इसको ओवरलैप तो हम कर ही चुके हैं। अब इसकी कपलिंग हमने डीसी रखी हुई है, अभी कपलिंग डीसी वाई एक्सिस की। इसका जीरो ये है, ये जीरो है। हमारे में जीरो ऐसे दिखता है, दूसरे स्केप में किसी और तरह दिखेगा। है? अब हम देखेंगे कि जब ये जीरो से हाई जा रहा था तो चार्जिंग शुरू हो रही थी, तो वोल्टेज कितना था। तो अभी स्केल हमने रखा है इस पॉइंट का, येलो वाले का, सेकंड चैनल का स्केल है दो वोल्ट पर डिवीजन। तो ये वोल्टेज हमें मेजर करना है। तो वर्टिकल स्केल से हम इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। देखिए बाहर जा रहा है, जाने दीजिए, हमें इस पॉइंट का वोल्टेज मेजर करना ना, इसका नहीं। तो हम ऐसे चले जाते हैं। अब इसका हम इजीली मेजर कर सकते हैं। तो ये स्केल है वन वोल्ट पर डिवीजन।
तो ये वन वोल्ट है, ये दो वोल्ट है, ये तीन वोल्ट है। तीन वोल्ट से थोड़ा सा कम है, टू पॉइंट एट वोल्ट है। तो ये है two point eight volt, रफली थ्री वोल्ट। एग्जैक्ट चाहिए तो टू पॉइंट एट, और भी एक्यूरेट मेजर कर सकते हैं आप। आप इस पॉइंट का वोल्टेज कितना होगा, इसके लिए दो वोल्ट पर डिवीजन। आपके में या किसी और CRO में यहाँ भी हो सकता है। हर CRO में अलग अलग लिखा होता है, कहीं यहाँ लिखा होगा, कहीं यहाँ लिखा होगा। जब ये हाई से जीरो जाता है उस समय ये पीक पर होता है और इसका वोल्टेज कितना है, ये है दो वोल्ट पर सेकेंड ना, तो ये लाइन है दो वोल्ट, ये चार वोल्ट हो गया, ये छः वोल्ट हो गया। एक्यूरेट चाहिए तो ऐसे शिफ्ट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ आ गया, ये दो वोल्ट है, ये चार वोल्ट है। अब दो वोल्ट पर डिवीजन का मतलब है ये छोटा वाला खाना पॉइंट फोर वोल्ट हुआ, तो दो वोल्ट, चार volt, four point four volt, four point eight volt, five point two volt, five point six volt, तो पीक है फाइव पॉइंट सिक्स वोल्ट। इस तरह आप मेजर कर सकते हैं। अगर आपको पीक चाहिए और एक्यूरेट चाहिए तो ये बढ़ाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, अब ये बाहर चला गया तो इसको नीचे लाते हैं। ये देखिए ये हम यहाँ तक ले आए, ये जीरो लेवल ये हो गया। अभी हमें पूरा दिख रहा है। अभी डिवीजन है वन वोल्ट पर डिवीजन, तो एक वोल्ट, दो वोल्ट, तीन वोल्ट, चार वोल्ट, पाँच वोल्ट, और एक वोल्ट पर डिवीजन में ये पांच खाने हैं ना, तो एक खाना छोटा वाला हो गया पॉइंट टू वोल्ट। तो वन वोल्ट टू यहाँ से शुरू होता है, one volt, two volt, three volt, four volt, five volt, one two three. तो ऐसे आप मेजर कर सकते हैं। अब X Y plot देखते हैं क्या होता है। X Y plot में जो एक्स एक्सिस है वो टाइम नहीं होता, वो किसी एक चैनल का वोल्टेज होता है। हमारे केस में जो एक्स है वो चैनल वन का वोल्टेज है और वाई चैनल टू का वोल्टेज है। मतलब एक्स ये रेड वाला जो कि हमने यहाँ दिखाया है एक्स चैनल वन, और ये वाई। अभी हमने एक्स वाई सेट नहीं किया है, ये दोनों वेव शेप ये हैं और ये लाइनें अभी आपको दिखाएंगी। ये जो एक्स वोल्टेज है ये एक वोल्ट से आठ वोल्ट जा रहा है और वाई दो से छः जाता है, फिर वापस आ जाता है दो, फिर छः जाता है। अब हम एक्स वाई मोड सेट कर देते हैं। कुछ स्कोपों में बटन यहाँ होता है, हमारे में यहाँ है।
देखिए ये लाइन हॉरिजॉन्टल हो गई। अभी हमने x को y कर दिया, y को x कर दिया। अब ये y है, y फिक्स है और x चेंज हो रहा है, हमने इन रिवर्स कर दिया है। तो y फिक्स है, यहाँ पे देखिए ये y है ना, तो y हर पॉइंट पे दो लेवल है, या तो ये एक वोल्ट है या आठ वोल्ट है, मगर x की वैल्यू बढ़ रही है। आज यहीं समाप्त करते हैं।